उत्तर प्रदेश बीएड 2024 को लेकर के एक पूरी श्रृंखला मैंने आपके लिए शुरू की है, जिसमें मैं यूपी बीएड से बनने वाले आपके सभी डाउट्स को लेकर के वीडियोस बना रहा हूं, जिसके अंतर्गत आज मैं आपको आर्ट्स यानी कला वर्ग के अपडेट सिलेबस के बारे में आपको बताऊंगा। इससे पहले अन्य जानकारी, syllabus, subject combination, UP BEd versus DElEd, BEd के बाद क्या होगा, बीएड के बाद सरकारी अध्यापक कैसे बने, वो समस्त जानकारी मैंने इस चैनल पे आपके लिए अवेलेबल करवा दी है, तो आप जाके उनको देख लीजिएगा। तो सबसे पहले शुरुआत करेंगे हम UP B.ED 2024 को लेके आर्ट्स यानी कला वर्ग के बारे में बात करेंगे। सबसे पहली बात, जैसा कि आप यहाँ पे जानते हैं कि दो पेपर होंगे आपके। कितने पेपर होंगे भैया आपके? तो आपके दो पेपर होंगे। इसके बारे में सबसे पहले आप यहाँ पे जानते ही हो। और वो दो पेपर कौन कौन से हैं? प्रश्न पत्र प्रथम और प्रश्न पत्र द्वितीय। पहले प्रश्न में सामान्य ज्ञान जीके जीएस के 50 सवाल होंगे और दूसरे में भाषा होगी हिंदी या अंग्रेजी 50 नंबर की, और ये 100-100 नंबर के होंगे, टोटल 200 नंबर का पोर्शन होगा। ये बात आप जानते हैं। सामान्य अभिरुचि यानी जिसको हम गेट कहते हैं, जनरल एप्टीट्यूड टेस्ट यानी रीजनिंग और कुछ मैथमेटिकल रीजनिंग, और उसके बाद आपका विषय होगा, कला होगा, विज्ञान होगा, वाणिज्य होगा और कृषि होगा। ये चार सब्जेक्ट के अंतर्गत दे रखे पचास पचास नंबर के ये भी सेगमेंट होंगे, सौ सौ अंक का होगा, पूरे 200 नंबर का होगा, यानी एक क्वेश्चन जो है दो नंबर का है, पूरे 400 नंबर का आपका पेपर है। ये बात आप अच्छे से जानते हैं, इस बात को आप अच्छे से रट लीजिए। अब मैं आज जिस चीज के बारे में बता रहा हूं एसएसटी, जैसे पहला वाला जो वर्ग है सामान्य ज्ञान 50 प्रश्न 100 नंबर के, ये बिल्कुल कॉमन है, चाहे आप किसी भी वर्ग से हो, वहां पर ये चीज क्या भी है बिल्कुल कॉमन हो जाएगी आपके लिए, ध्यान रखना। दूसरे में अधिकतर बच्चे किसके होते हैं, कला वर्ग के या विज्ञान वर्ग के। तो विज्ञान वर्ग के जो बालक हैं वो भी सामान्य ज्ञान पढ़ेंगे और जो कला वर्ग के बालक हैं वो भी सामान्य ज्ञान पढ़ेंगे। बेसिकली कला वर्ग का मतलब क्या है? कला वर्ग का मतलब है आर्ट्स, आर्ट्स बैकग्राउंड, और आर्ट्स बैकग्राउंड का मतलब चार subject majorly, history, geography, political science और इकोनॉमिक्स, ये चार सब्जेक्ट पढ़ने हैं। और इन्हीं चार सब्जेक्ट का कम से कम साठ परसेंट फैक्ट वाला पोर्शन आप यहाँ सामान्य ज्ञान में पढ़ लोगे। तो यानी जो बच्चे आर्ट्स या कला वर्ग से हैं उनके लिए तो बहुत बड़ा सुनहरा मौका है कि 100 नंबर तो यहाँ पे और 100 नंबर यहाँ पे सब्जेक्ट के, 200 नंबर एक सब्जेक्ट का दे रखा है भैया। 200 नंबर में से गिरी से गिरी हालत में भी अगर आप पढ़ाई करोगे मेरे साथ में तो 140 150 नंबर तक बड़े आराम से ले आओगे। यानी 100 में से दोनों को मिला दें तो 70 से 75 क्वेश्चन तक तो आप बड़े आराम से अटेम्प्ट कर दोगे। 150 नंबर यहां रहे, बची ऊपर हिंदी में, इंग्लिश में या यहाँ पे रीजनिंग में 200 में से, इनमें से भी किसी भी हल्की से हल्की कंडीशन में भी, और मैं मान के सौ एक सौ बीस नंबर आप यहाँ पे मार दोगे तो लगभग लगभग आपके 270-300 के बीच में स्कोर होगा और इतने पर आपको बढ़िया सीट आपकी मिल जाएगी, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। नॉमिनल नॉर्मल कंडीशन की बता रहा हूं मैं, जबकि हमारी तैयारी इससे ऊपर होगी कि हम ऐसी तैयारी करें कि एटलीस्ट 300 प्लस के ऊपर हम लोग पहुंचे, तो आप लोग वहां पे पहुंच जाओगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ये सत्रह, ये सोलह यूनिवर्सिटी हैं जो मान्यता प्राप्त हैं, जिनके जो बीएड को गवर्नमेंट सीट के द्वारा कराएंगी, लेकिन हालांकि ये 2021 और 23 वाले सत्र की थी। अभी 2024 और 26 के सत्र का जब डिटेल नोटिफिकेशन आएगा तब मैं एक बार और आपको बता दूंगा कि यूपी बीएड के लिए गवर्नमेंट के लिए कॉलेज लिस्ट है वो कौन सी हो जाएगी। फिलहाल अब मैं अपडेट syllabus के बारे में यदि बात करूं कि अपडेट syllabus क्या है, तो चार सेगमेंट में बांट रखा है, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी और इकोनॉमिक्स। हिस्ट्री के अंतर्गत बात करेंगे तो एक जनरल जो पेपर है अप टू टीजीटी लेवल तक के जो कॉन्सेप्ट हैं वो आपको पढ़ने हैं। जैसे हिस्ट्री में भी सबसे पहले प्राचीन इतिहास, और प्राचीन इतिहास में भी वही अध्ययन के स्रोत, उसमें भी पुरातात्विक स्रोत और उसमें भी फिर साहित्यिक स्रोत, पुरा फिर उसमें पाषाण काल, पुरापाषाण काल, नवपाषाण काल, मध्य पाषाण काल, ताम्र पाषाण काल, क्रमिक रूप से वही हड़प्पा सभ्यता, वैदिक सभ्यता, महाजनपद काल, मौर्य साम्राज्य, मौर्योत्तर काल, गुप्त काल, गुप्तोत्तर काल और दक्षिण भारत का इतिहास प्राचीन के अंतर्गत। अब मैं ये ऐसे नहीं आपको बता रहा हूं कि मैंने किसी किताब में से क्वेश्चन लिए और आपके लिए कर दिए, नहीं, ये मैं आपको तब बता पा रहा हूं क्योंकि मैंने खुद ने बीएड का पेपर दिया है, मैंने खुद ने बीएड की हुई है और मुझे पूरी तरीके से प्रश्नों का अभ्यास है, कैसे प्रश्न आए थे पेपर में, और मैंने लगातार पिछले सत्र में 21 और 22 वाले सत्र में तीन चार पेड बैच लॉन्च करके कंप्लीट बच्चों को पढ़ा है, यूट्यूब पर भी और एप्लीकेशन पर पेड बैच पर भी। तो आप टेंशन ना लें, मुझे पूरा अंदाजा है कहां कहां से सवाल आएंगे, तो जितना मैं आपको बता रहा हूं उतना पढ़ते चलेंगे। ऐसे ही मध्यकाल में इस्लाम धर्म का उदय से लेके भारत पर अरबों का आक्रमण, तुर्कों का आक्रमण, दिल्ली सल्तनत, विजयनगर बहमनी साम्राज्य, भक्ति एवं सूफी आंदोलन, मुगल साम्राज्य, सिख एवं मराठा और अठारह सत्तावन की क्रांति, फिर मॉडर्न इंडिया में विदेशी कंपनियों की नीति, इनकी पूरी पॉलिसीज, जितने भी विद्रोह होंगे, आंदोलन होंगे, जितने भी सामाजिक एवं धार्मिक सुधार आंदोलन होंगे, इंडियन नेशनल मूवमेंट हमारा, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन हमारा, फिर भारत का संवैधानिक विकास, मॉडर्न इंडिया। थोड़े से क्वेश्चन इसमें वर्ल्ड हिस्ट्री के आते हैं, शायद मैंने इसमें ऐड नहीं किया हुआ है, यहाँ पे इसमें एक चीज ऐड कर लीजिए आप, और वो चीज ऐड यहीं पे क्या करेंगे, प्राचीन, मध्यकालीन, आधुनिक के बाद आपको इसमें थोड़ा विश्व इतिहास पढ़ना है, जिससे सवाल पेपर में पूछा जाएगा, जो नौवीं और दसवीं की एनसीईआरटी से कुछ कुछ सवाल उठाए गए हैं पेपर में, याद रखना। प्लस कुछ कुछ सवाल थोड़े से कला एवं संस्कृति से बेसिक पूछे गए हैं, और वो कला एवं संस्कृति कौन सी, कि जब दिल्ली सल्तनत का काल चल रहा था तब कला एवं संस्कृति में क्या परिवर्तन आया, मुगल काल जब चल रहा था तो कला एवं संस्कृति में क्या परिवर्तन आया, कुछ वहां से सवाल पूछे जाते हैं, ध्यान रखना।
उसके बाद ज्योग्राफी तो आपको पता है, नॉर्मल पूरी ज्योग्राफी पढ़नी है। इंडियन ज्योग्राफी में तो विशेष तौर से भाई आपकी इंडिया की लोकेशन से लेके भारत की भूगर्भिक संरचना, भूआकृतिक प्रदेश, हिमालय, प्रायद्वीपीय पठार, द्वीप, नदी, झील, है ना, और उसको लेके हुए फिर भारत में कृषि, भारत की मिट्टियां, भारत की जलवायु, भारत की बहुउद्देशीय सिंचाई परियोजनाएं, उसके अलावा भारत में खनिज संसाधन, लोहांश, अलोहांश खनिज संसाधन, फिर उसमें उद्योग, उद्योग को प्रभावित करने वाले कारक, उद्योगों के प्रकार, ऊर्जा संसाधन, ट्रांसपोर्ट, ट्रांसपोर्ट के सारे सिस्टम, उसके अलावा फिर आपकी जनगणना, सेंसस पढ़ लेंगे आप यहाँ पे, भारत की प्रमुख जनजातियां, भारत के स्टेट्स के बारे में नॉलेज ले लेंगे, सेंट्रल के बारे में थोड़ी नॉलेज ले लेंगे, और उसके अलावा कुछ विविध की चीजें यहाँ पे पूछी जाती हैं। मतलब ऐसा नहीं हल्का भी पेपर नहीं आता भाई, अच्छा खासा पेपर आता है। और अभी से अगर इसकी तैयारी कर लोगे आप, इन टॉपिक्स को अगर आप, आपने अभी से अच्छे से पढ़ लिया और इसकी तैयारी आपने पढ़ ली, तो फिर आप मान लीजिए भैया आगे चल के जब आप C TET, D double S B, T G T, P G T, K V S जैसी परीक्षाओं को आप दोगे या अपने राज्य में परीक्षाओं को आपको दोगे, तो आप अभी से जो तैयारी कर लोगे वही सवाल आगे चल के आपकी बहुत ज्यादा हेल्प भी करने वाले होंगे। ऐसे फिर विश्व का भूगोल और ऐसे फिर विश्व का भूगोल में और जो टॉपिक्स हो सकते हैं ये सारी पीडीएफ में आपको अवेलेबल करा दूंगा। फिर उसके बाद विश्व के भूगोल के और यूनिट हैं जिससे क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है। फिर भारतीय अर्थव्यवस्था, अर्थव्यवस्था उसके क्षेत्र, राष्ट्रीय आय, आर्थिक समृद्धि होगी और ये आर्थिक विकास, ये थोड़ा रॉन्ग लिखा हुआ है, कृषि, औद्योगिक क्षेत्र, नीति आयोग, गरीबी, बेरोजगारी, मुद्रा बाजार, बैंकिंग प्रणाली, बीमा और पूंजी बाजार। ये कुछ कुछ ऐसे सेगमेंट हैं जो आपके पेपर में पूछे जाएंगे, जो आपके पेपर में पूछे जाएंगे। तो ये रहा आपका UP B.ED 2024 कला वर्ग का संपूर्ण सिलेबस। इसको आप लेके पूरी तरीके से पढ़िए। पेपर टू में यदि आपका आर्ट्स बैकग्राउंड है और पेपर वन में आपका जीके जीएस है, वो तो कॉमन है ही है, दोनों सौ नंबर की तैयारी मैं आपको कराऊंगा। कोई भी डाउट यदि आपके पास में है तो आप तत्काल मुझे कॉल करके पूछ सकते हैं या फिर आप मुझे व्हाट्सएप पर मैसेज कर सकते हैं eight seven five five two three eight five double zero. Message करके मुझको बताइएगा। बहुत ही ब्रीफ में इसका कोर्स और इसके नोट्स दोनों मैं तैयार कर रहा हूं और आपको जानकारी हम लोग देंगे नॉमिनल प्राइस में। बढ़िया मैं आपके लिए सोच रहा हूं कि तकरीबन 100 घंटे के आसपास, 100 घंटे तो आपको पढ़ना पड़ेगा। 100 घंटे में मैं संपूर्ण जी के जीएस आपको तैयार करा दूं, यानी आपके 100 सवाल आएंगे तो कम से कम 100 सवाल के लिए 100 घंटे की क्लास, जिसमें आपका पूरा कॉन्सेप्ट आपके लिए तैयार कर दूंगा और एप्लीकेशन पे अवेलेबल कराऊंगा। तो आप एप्लीकेशन भी हमारा डाउनलोड कर सकते हैं, Testbook के नाम से प्ले स्टोर से आप मेरा एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिएगा भैया, और इस नंबर पे आप हमें कॉल कर लीजिएगा या व्हाट्सएप पर मैसेज कर दीजिएगा कि UP B.ED जीके जीएस को लेकर के हमें जानकारी चाहिए। मुझे आप पहचानते हो, मेरा नाम अनुपम भारद्वाज है और डिटेल में जानना हो तो बस आप यूट्यूब पर एक चीज सर्च करना और वो है एसएसटी बाई अनुपम सर। तो एसएसटी बाई अनुपम सर आप सर्च कर लेना यूट्यूब पे और फिर देखना भाई साहब माहौल बन जाएगा। रेगुलर क्लास भी इस चैनल पर स्टार्ट करूंगा। अपना ध्यान रखिएगा, पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए। 10 फरवरी से आपके फॉर्म भरे जा रहे हैं यूपी बीएड के, याद रखना। Thank you very much. जय हिंद, जय भारत।